Hi everyone, welcome back to Women Circle. आज मैं बात करने वाली हूँ बच्चेदानी में गांठ होने के बारे में, यानी कि यूट्राइन fibroid के बारे में। ये क्यों हो जाता है, बहुत सारी महिलाएं इसकी वजह से प्रेग्नेंट नहीं हो पाती हैं, पीरियड में कई सारी दिक्कतें होती हैं। तो इसके कई लक्षण हैं, कई कारण हैं और इसका लास्ट में मैं बहुत ही अच्छा उपाय बताने वाली हूँ जो करके आप इस fibroid को आसानी से घर में ही सही कर सकती हैं और जो भी आपको परेशानी हो रही है वो आपकी परेशानी दूर हो जाएगी। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके लक्षण के बारे में कि कैसे आप अंदाज़ा लगा सकती हैं कि आपके बच्चेदानी में गांठ तो नहीं है। तो उसमें सबसे पहला लक्षण है कि आपके जो नाभि वाला हिस्सा, नाभि के नीचे वाला हिस्सा, उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा भारीपन या खिंचाव सा महसूस हो सकता है और आपका पीरियड बहुत हैवी आएगा। पीरियड के साथ साथ आपको क्लॉटिंग भी बहुत ज़्यादा हो सकती है और आपके पीरियड जो हैं वो बहुत ज़्यादा पेनफुल रहेंगे, पीरियड में पेन बहुत होगा। और इसी के साथ साथ आपको जब आप रिलेशन में जाएंगी तो उस टाइम में भी आपको दर्द होगा। और अगर आप प्रेग्नेंट होना चाहती हैं तो हो सकता है आप इस गांठ की वजह से, इस fibroid की वजह से आप प्रेग्नेंट ना हो पा रही हों। तो ये कई सारे लक्षण हैं जिससे आप पता लगा सकती हैं कि आपको बच्चेदानी में गांठ की प्रॉब्लम हो सकती है। अब इसके कुछ कारण हैं जिस वजह से ये गांठ हो जाती है। तो उसमें एक बहुत ही आ, मेन कारण होता है कि अगर किसी भी महिला को बहुत लंबे समय से कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन है, बहुत ही ज़्यादा कब्ज़ रहता है और बहुत लंबे समय से उस पर आपने ध्यान नहीं दिया, आपको वो एक नॉर्मल चीज़ लग रही है लेकिन वो नॉर्मल नहीं है, क्योंकि अगर आपको बहुत लंबे समय से कॉन्स्टिपेशन है, आप उस पर ध्यान नहीं दे रही हैं, आपका कब्ज़ सही नहीं हो रहा है, तो उस वजह से जब आपकी आंतें साफ़ नहीं होंगी और उस आंतों की वजह से आपके बच्चेदानी पे बहुत ज़्यादा दबाव पड़ रहा है और आंतें साफ़ नहीं हो रही हैं, तो उसकी वजह से जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो सब शरीर के बाहर नहीं निकल पा रहे हैं। तो जब शरीर के अंदर ही गंदगी रह जाएगी तो उसका असर आपके uterus पे भी पड़ेगा। तो एक बहुत बड़ी वजह ये हो जाती है। और दूसरी वजह होती है, आप जब आपका पेट ही नहीं सही है तो सब पेट से बहुत सारी चीज़ें जुड़ी होती हैं, तो इस वजह से आपका हार्मोन भी इम्बैलेंस हो सकता है। तो आपका हार्मोन अगर बैलेंस नहीं है तो उस वजह से भी आपके बच्चेदानी में गांठ हो सकती है। और अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा है तो वेट बहुत ज़्यादा होने की वजह से काफ़ी सारा दबाव आपके uterus पे पड़ता है और भी कई सारी समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। इस वजह से आपको बच्चेदानी में गांठ हो सकती है, यूट्राइन fibroid आपको हो सकता है। और अगर आपकी लाइफस्टाइल सही नहीं है, यानी कि आप बहुत ज़्यादा फिजिकल एक्टिव नहीं रहती हैं या आपका खान पान सही नहीं है, आप ऑयली फूड या मिर्च मसाले वाले फूड ज़्यादा खाती हैं, पैक्ड फूड ज़्यादा खाती हैं, तो ये सब चीज़ें आप अवॉइड करिए।
अब इसमें उपाय ये करना है कि आपको सबसे पहले अपनी लाइफ स्टाइल को चेंज करना है। आपको फाइबर रिच फूड लेने हैं जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर हो, जैसे कि आप सलाद ज़रूर खा सकती हैं, सलाद खाइए, आप हरी सब्ज़ी ज़रूर खाइए, आप फल खाइए, इस समय फाइबर बहुत ज़्यादा होता है। और आप जैसे कि नॉर्मली लोग गेहूं की ही रोटी खाते हैं, आटा उसी का यूज़ करते हैं, तो आप मल्टीग्रेन आटा लें जिसमें कई सारी चीज़ें मिक्स हों, जैसे उसमें ज्वार, बाजरा, मकई और उसमें आप गेहूं भी ऐड कर लें, तो इस तरह के कई आप चीज़ों को मिला के तब उसको आप पिसवा के वो वाला आटा आप यूज़ करें। तो इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में इतने ढेर सारे न्यूट्रिशन भी पहुंच जाएंगे आपको और फाइबर भी बहुत अच्छी मात्रा में पहुंचेगा। तो इस सब चीज़ को आप शामिल करें। और इसी के साथ साथ आप अपनी डाइट में ओमेगा थ्री वाली चीज़ें ज़रूर ऐड करें, जैसे कि अखरोट हो गया, या आप चिया सीड ले सकती हैं। चिया सीड को अगर पीना है आपको तो हमेशा रात में भिगा के उसको सुबह आपको खाली पेट लेना है, भीगा ही हुआ लेना है। आपको कभी भी सूखा चिया सीड नहीं खाना चाहिए क्योंकि ये पानी बहुत सोखता है। अगर आप सूखा ही खाती हैं तो ये आपके शरीर में जाके पानी को एब्जॉर्ब करेगा और इससे आपको कब्ज़ हो जाएगा, सही होने के बजाय और कब्ज़ हो जाएगा। तो इसलिए हमेशा पानी में भीगा हुआ ही यूज़ करें। और उसके अलावा आप अलसी के बीज ले सकती हैं, वो भी उसमें भी बहुत अच्छी मात्रा में ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है। आप ड्राई फ्रूट ले सकती हैं। तो ये सब चीज़ें आप ज़रूर शामिल करें। और उसके साथ ही साथ आपको क्या करना है, आपको सुबह खाली पेट एक गिलास पानी में आपको एक चम्मच Moringa powder लेना है और उसमें आधा नींबू आपको निचोड़ लेना है, उसमें एक चम्मच शहद मिला के आपको इसको पी लेना है। आपको इसको लगातार एक से दो महीना तीन महीने तक आपको करना है तो आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा और जो भी ये fibroid हो गया है ये आसानी से सही हो जाएगा। जो लक्षण मैंने शुरू में बताए हैं वो बहुत सारे लोगों में दिखते हैं और बहुत सारे लोगों में ये सिम्टम दिखते भी नहीं हैं। जब समस्या बहुत बढ़ जाती है तब आपको परेशानी होने लगती है, तो कई लोगों के साथ ऐसा भी होता है। तो ये Moringa powder अगर आप यूज़ करेंगी जिस तरह से बताया है उस तरह से, तो धीरे धीरे आपके fibroid जो है अपने आप घरेलू तरीके से ही सही हो जाएगी। लेकिन उससे पहले आपको जो मैंने सारे लाइफस्टाइल में चेंजेस बताए हैं, जो डाइट में आपको क्या क्या लेना है वो भी आपको करना पड़ेगा। और इसके साथ ही साथ आपको फर्टिलिटी मसाज ज़रूर करनी चाहिए। फर्टिलिटी मसाज के लिए आप कैस्टर ऑयल का यूज़ कर सकती हैं और उसको आप अपने नाभि के नीचे वाले एरिया पे, नाभि से लेते हुए उसके नीचे वाले एरिया पे सर्कुलर मोशन में धीरे धीरे डेली आप मसाज करें। आप मसाज जब करिए जब आप खाली पेट होइए, एकदम आपका पेट भरा हुआ ना हो, तब आप मसाज करें। डेली जब आप मसाज करेंगी तो आपको खुद फील होगा कुछ दिन में कि इसका रिज़ल्ट आपको बहुत अच्छा मिल रहा है। तो ये सारी चीज़ें अगर आप करेंगी तो आपकी जो बच्चेदानी में गांठ हो गई वो बहुत जल्दी अच्छी हो जाएगी और आप आसानी से प्रेग्नेंट भी हो जाएंगी।